Hello guys welcome to my channel guys आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले बहुत ही important topic square root square root को निकालने की कई सारी short tricks हैं, जिसको मैं एक शॉर्ट ट्रिक का डिस्कस करने वाली हूँ। गाइस आज की वीडियो में हम केवल फोर डिजिट और फाइव डिजिट नंबर का ही square root निकालना सीखेंगे और जो कि परफेक्ट square root हो। नेक्स्ट वीडियो में हम 6 डिजिट और मोर देन 6 डिजिट का डिस्कस करेंगे और, और नॉन परफेक्ट स्क्वायर जो होते हैं उनका square root निकालना डिस्कस करेंगे। लेकिन आज की वीडियो में केवल परफेक्ट square root और 4 डिजिट और 5 डिजिट नंबर का हम डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइज इसके लिए आपको सबसे पहले क्या पता होना चाहिए, कुछ स्क्वायर्स 1 से लेके 10 तक तो टिप्स पे होने ही चाहिए, साथ में 11 से लेके 25 तक भी आपको लर्न होने चाहिए। होता क्या है, कई बार बहुत छोटा क्वेश्चन आता है तो आप इजीली देख के बता सकते हैं, ये आप लर्न कर सकते हैं। 1 से 100 तो इजीली लर्न होंगे ही, बस 11 से 25 तक और लर्न कर लें आप, ठीक है। अब ध्यान से एक चीज ऑब्जर्व करेंगे, हम 1 से 10 पे ही सारा खेल हम शुरू करते हैं। कैसे, देखिए 1 का स्क्वायर क्या होता है 1, यूनिट डिजिट क्या हो गई इसकी 1। 2 का स्क्वायर क्या होता है 4, यूनिट डिजिट क्या हो गई इसकी 4। 3 का square 9, unit digit is 9। 4 का स्क्वायर 16, यूनिट डिजिट यानी कि इकाई संख्या हिंदी में बोले तो लास्ट डिजिट जिसे बोलते हैं वो आपकी है 6। 5 स्क्वायर 25, लास्ट डिजिट 5 और या कहो इकाई संख्या यूनिट डिजिट वो है 5। 6 का square 36, again last digit 6। 7 का square 49, last digit is 9 जो कि इकाई संख्या और आप उसे यूनिट डिजिट भी बोल सकते हैं। 8 का square 64, again unit digit is 4। 9 का square 81, unit digit is 1, ठीक है। तो क्या हो गया, यानी कि अगर क्वेश्चन का यूनिट डिजिट आपको दिया जाता है, ध्यान से देखेंगे ना, यूनिट डिजिट सिर्फ यही आ रहे हैं, या तो 1 होगा या 4 होगा या 9 होगा या 6 होगा या 5 होगा। 0 को इग्नोर कर दें, क्या होगा 1 4 9 6 5, 1 4 9 6 5। यानी कि क्वेश्चन का जो यूनिट डिजिट आएगा वो केवल या तो 1 होगा या 4 होगा या 5 होगा या 6 होगा या 9 होगा। अगर 1 है तो यूनिट आंसर का यूनिट डिजिट क्या हो सकता है आपका, या तो 1 या फिर 9। अगर 4 है तो या तो 2 होगा या 8 होगा। अगर 9 है, सॉरी 5 है तो, तो 5 ही होगा, एक ही केस होता है। अगर 6 है, 6 है तो या तो 4 होगा या फिर 6 होगा। इसी तरह 9 के लिए तो 3 होगा या फिर 7 होगा। एक तरीका और है, अगर आपको पहला नंबर पता है यूनिट डिजिट का, 1 का 1 होता है तो पता ही, दूसरा कैसे निकालेंगे, आप ऐसे चेक करेंगे इन दोनों का सम 10 आना चाहिए, तो 1 प्लस 9 आपका 10 हो गया है। ऐसे ही 4 है, 4 का मुझे सिर्फ 2 पता है, तो 2 प्लस 8 क्योंकि 10 होता है तो अगला नंबर हो गया 8। सिमिलरली 6 है तो 4 प्लस 6 10 होता है तो 4 और 6, इस तरह से आप कर सकते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं अपने 4 डिजिट नंबर का square root निकालना। तो करना क्या है, सबसे पहले 4 डिजिट नंबर में आप पीछे से पेयरिंग करेंगे, पीछे से पेयरिंग करेंगे, ये एक पेयर बन गया, ये एक पेयर बन गया। अब करना क्या है, जो पीछे से पेयर बनेगा ना उसमें आप पीछे वाले नंबर की यूनिट डिजिट देखेंगे जो कि है 1। और अभी हमने क्या सीखा था, 1 है तो क्या होता है आपका यूनिट डिजिट, या तो 1 तो 1 प्लस 9 10 या फिर 9, यानी कि आंसर में या तो 1 आएगा या 9 आएगा लास्ट डिजिट, ये तो कंफर्म हो गया, या तो 1 या फिर नाइन। अब आगे वाला डिजिट हमें कंफर्म करना है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, 79 है, 79 square root जो है किस किस नंबर के बीच में आता है? एट एट जा सिक्सटी फोर और नाइन नाइन जा एट्टी वन, तो इन दोनों के बीच में आएगा। तो जिनके बीच में आता है उसमें से छोटा वाला नंबर लेते हैं। सिक्सटी फोर एट्टी फोर के बीच में आ रहा है और सिक्सटी फोर छोटा नंबर है जो कि square root किसका होता है, एट का, यानी कि एट छोटा नंबर हो गया। तो ये पक्का हो गया हमारा कि फर्स्ट डिजिट पे तो एट आएगा ही आएगा, तो या तो आंसर एटी वन होगा या एट्टी नाइन होगा, ये भी श्योर हो गया। अब इन दोनों में से कौन सा आंसर होगा वो कैसे चेक करना है, क्या करना है, जो आपका नंबर आएगा, सपोज आपका एट आ गया तो एट से अगला नंबर आप मल्टीप्लाई कर दें तो एट नाइन सेवेंटी टू। अब अगर जो हमारा क्वेश्चन में पूछा गया नंबर इस मल्टीपल से क्या है, बड़ा है, तो तो बड़ा वाला नंबर लेना है। अगर हमारा क्वेश्चन में पूछा गया नंबर मल्टीपल से छोटा है तो हमें छोटा वाला नंबर लेना है। सेवेंटी नाइन सेवेंटी टू से बड़ा नंबर है, बड़ा नंबर है मीन्स हमारा आंसर होगा बड़ा वाला, मीन्स हमारा आंसर हो गया एट्टी नाइन। तो ये तो मैंने आपको सिखाया है इसलिए थोड़ा टाइम ज्यादा लग गया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हम कितनी जल्दी पांच सेकंड में करते हैं। देखो पेयर बनाया सबसे पहले, लास्ट डिजिट सिक्स है तो सिक्स का मतलब सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, तो पहला नंबर या तो सिक्स होगा या फोर होगा, तो फोर और सिक्स, क्योंकि फोर फोर से सिक्सटीन, या फोर या सिक्स, तो फोर या फिर सिक्स। अब आगे वाला नंबर देखते हैं, सेवेंटी थ्री किस किस के बीच में आता है, एट एट से सिक्सटी फोर, एट के बाद नाइन, नाइन नाइन से एट्टी वन, तो एट और नाइन के बीच में आता है और एट छोटा नंबर है तो हम छोटा नंबर लेंगे, या तो एटी फोर होगा या एटी सिक्स होगा। अब कैसे चेक करना है, एट से अगले वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर दो तो एट नाइन जा सेवेंटी टू। अब दोबारा से जो ये नंबर है ये मल्टीपल से बड़ा है और बड़ा आएगा तो हम कौन सा नंबर लेंगे, बड़ा वाला, यानी कि eighty six is our answer. Similarly एक और कर लेते हैं, पेयर बनाया, लास्ट डिजिट वन है तो या तो आंसर में आएगा आपका वन या आएगा नाइन, वन और नाइन टेन। मैंने ये भी ट्रिक बताई थी कि दोनों का सम टेन आना चाहिए, ठीक है। अगला नंबर ट्वेंटी फोर है, देखो फोर फोर जा सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो फोर और फाइव के बीच में आ रहा है, छोटा वाला नंबर लेते हैं तो आंसर में या तो फोर्टी वन होगा या फोर्टी नाइन होगा, ठीक है। अब फोर को फाइव से मल्टीप्लाई करो, मैंने कहा था बड़ा करते हैं, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब दोबारा से ये वाला जो नंबर है, क्वेश्चन वाला नंबर है, वो मल्टीपल से बड़ा है, बड़ा है तो कौन सा नंबर ले लेंगे, बड़े वाला ले लेंगे, आंसर इज फोर्टी नाइन। तो आपको बस ध्यान ये रखना है कि मल्टीपल वाला जो नंबर है उससे अगर क्वेश्चन वाला बड़ा है तो बड़ा वाला लेंगे, अगर क्वेश्चन वाला छोटा है तो छोटे वाला लेंगे। अब एक और कर लेते हैं, लास्ट डिजिट नाइन है तो थ्री थ्री जा नाइन होता है, थ्री थ्री प्लस सेवन टेन होता है, तो या तो थ्री होगी लास्ट डिजिट या होगी आपकी सेवन। अब ये क्या होता है, देखो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, यानी कि सिक्स और सेवन के बीच में नंबर आएगा, क्योंकि छह छह छत्तीस, सात सात उनचास, छत्तीस और उनचास के बीच में नंबर है तो सिक्स आएगा। छोटे वाला नंबर लेते हैं, अब सिक्सटी थ्री होगा आंसर या सिक्सटी सेवन होगा, वो कैसे देखें, six into seven six six जा सिक्स सेवन जा फोर्टी टू। अगेन क्वेश्चन वाला नंबर आंसर वाले से बड़ा है तो बड़े वाला नंबर यानी कि 67 हमारा आंसर। इसी तरह से हम फाइव डिजिट वाले नंबर भी करते हैं। फाइव डिजिट में भी ऐसे ही करते हैं, बस पहले तो सबसे पहले पीछे वाले दो का पेयर बनाते हैं, फिर बचे हुए तीनों का पेयर। 64 है, फोर आ रहा है भाई, तो यूनिट डिजिट टू टू ज़ा फोर, अगला क्या होगा एट, टू प्लस एट टेन, ठीक है। तो यानी कि आंसर का लास्ट डिजिट या तो टू होगा या एट होगा। अब आगे वाले दो देखते हैं, क्योंकि थ्री डिजिट बनेंगे ना तो आंसर आपका थ्री डिजिट में आएगा इसका। अब आगे वाले कैसे चेक करेंगे, थ्री है, वन वन सिक्स है। अब वन वन सिक्स किन दो के बीच में आ रहा है, देखो टेन का स्क्वायर हंड्रेड, इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी फाइव, यानी कि वन वन सिक्स टेन और इलेवन के बीच में आएगा। तो टेन छोटा नंबर है तो यहाँ आपका टेन आ गया, ठीक है। तो आंसर है तो वन जीरो टू होगा या वन जीरो एट होगा। अब करना वही टेन इंटू इलेवन, तो क्या आ गया hundred and ten. Hundred and ten hundred and sixteen से क्या है आपका छोटा है, छोटा है मीन्स आपको छोटा वाला नंबर, सॉरी हंड्रेड एंड सिक्सटीन आपका हंड्रेड एंड टेन से बड़ा है, तो यानी कि आपको कौन सा नंबर लेना होगा, बड़ा वाला। बड़ा नंबर वन जीरो एट है तो आपका आंसर हो जाएगा वन जीरो एट। समझ में आ गई बात, वन जीरो एट इसका square root हो जाएगा वन वन सिक्स सिक्स फोर का, ठीक है। इसी तरह हम नेक्स्ट करते हैं, इनको पेयर बनाए, इनको पेयर बनाए। ट्वेंटी फाइव है यानी कि या तो फाइव ही होगा ना, ऑब्वियसली लास्ट डिजिट तो फाइव आने पे कोई चक्कर ही नहीं है, फाइव। अब आगे वाले दो देखते हैं, आगे वाले दो देखने हैं, फोर सिक्स टू है। फोर सिक्स टू जो नंबर है किन किन के बीच में आ रहा है देखेंगे ध्यान से, मैंने बोला था ना पच्चीस तक याद रखो इन्हें। Four six two means four four one और फोर एट फोर के बीच में आएगा और छोटे वाला नंबर लेते हैं यानी कि इक्कीस, तो इसका आंसर हो गया टू वन फाइव। इसमें सोचना ही नहीं है, जहां लास्ट, लास्ट डिजिट आपका फाइव आ जाए वहां सोचने की जरूरत ही नहीं है, आपका डायरेक्टली आंसर हो गया two one five. Next one zero six zero nine, इसमें देखो पेयर बनाए फिर से, थ्री थ्री जा नाइन और क्या होता है आपका सेवन सेवन जा forty nine, three plus seven ten, या थ्री आएगा या सेवन आएगा। वन जीरो सिक्स किसके किसके बीच में आता है, हंड्रेड और किसके बीच में, वन ट्वेंटी वन के बीच में, यानी कि टेन और इलेवन के बीच में आएगा। छोटा नंबर लेते हैं यानी कि टेन आएगा, तो या तो वन जीरो थ्री होगा या वन जीरो सेवन होगा। अब देखो टेन इंटू इलेवन आ गया eleven ten, one one zero हो गया, one one zero, one zero six यानी कि जो क्वेश्चन में है वो इससे छोटा है, और मैंने बताया था जब क्वेश्चन वाला मल्टीपल से छोटा आता है तो हम छोटा नंबर लेते हैं, यानी कि थ्री वाला लेंगे, यानी कि हम लेंगे वन जीरो थ्री। तो हमारा आंसर हो गया है वन जीरो थ्री। हो रहे हैं ना पांच सेकंड में सॉल्व क्वेश्चंस। ऐसे ही आप जब दो तीन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप बहुत जल्दी से कर पाएंगे। अगेन पेयरिंग बनाइए, इनकी बनाइए। फाइव है तो भाई सोचना ही नहीं है, फाइव वाला सबसे ईजी होता है। आगे वाले दो देखते हैं। अब सिक्स हंड्रेड आ गया भाई, सिक्स हंड्रेड अब ध्यान से देखना, फाइव सेवेंटी सिक्स और सिक्स ट्वेंटी फाइव के बीच में है, यानी कि चौबीस और पच्चीस के बीच में। छोटा नंबर चौबीस, तो answer is two four five. Five वाले में तो चेक ही नहीं करना ना कौन सा है, तो आपका आंसर आ गया टू फोर फाइव। तो आज हमने सीखे पहले तो आपको घर जाके ये लर्न करना है आज, ये सारी टेबल आपको लर्न होनी चाहिए। इलेवन से ट्वेंटी फाइव तक एटलीस्ट स्क्वायर लर्न होना चाहिए, वन से टेन तक तो आपको होगा ही याद, ठीक है। फिर उसके बाद आपको यूनिट डिजिट पहचानना आना चाहिए। कैसे पहचानेंगे आप? पहला तो आपको पता ही होता है छोटे वाला, दूसरा कैसे चेक करते हैं, दोनों का सम टेन आना चाहिए, ठीक है। फिर आप पेयरिंग बनाएंगे, पीछे वाले दो का पेयर तो बनाएंगे ही बनाएंगे, आगे अगर दो नंबर है तो दो का, तीन है तो तीन का पेयर, ठीक है। फिर आप उसके बाद इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मल्टीपल देखते हैं हम, जो हमारे फर्स्ट डिजिट में नंबर आते हैं उनका मल्टीपल देखते हैं उसे अगले वाले से। अगर वो मल्टीपल क्वेश्चन वाले से बड़ा आता है, मतलब आप ये कह सकते हो क्वेश्चन वाला अगर मल्टीपल से छोटा आता है तो आंसर छोटे वाला होगा, अगर बड़ा आता है तो आंसर बड़े वाला होगा, ठीक है। आज की वीडियो में अब इतना ही। अगली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 6 डिजिट और मोर देन 6 डिजिट के नंबर परफेक्ट स्क्वायर के लिए और नॉन परफेक्ट स्क्वायर के लिए square root हम कैसे निकालते हैं, उनकी tricks सीखेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching my videos and please subscribe नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.